मित्रों, कुछ दिनों से Lawrence Bishnoi का नाम एक बार फिर से मीडिया की सुर्खियों में छा गया है, जब से बाबा सिद्दीकी की हत्या हुई है। वहीं से उसने साफ-साफ संकेत दे दिया है कि हिंदू देवी देवताओं का मजाक उड़ाने वाला मुनव्वर फारूकी उसका अगला टारगेट होगा। अब ये तो बात सभी जानते हैं कि अगर Lawrence Bishnoi ने ये बात कह दी होगी तो वो उसको पूरा करके ही मानेगा, लेकिन इसके बाद से हिंदुओं के ऊपर इस प्रकार की टीका टिप्पणी करने वालों के नीचे से इस प्रकार से दिल धड़क रहा है। Lawrence Bishnoi का नाम लेकर ही 2025 में कनाडा का केजरीवाल सत्ता में वापसी चाहता है। कनाडा का केजरीवाल क्यों कहा? क्योंकि ठीक उसी प्रकार की नीतियों पर चलते हुए जस्टिन ट्रूडो भी काम कर रहा है, और वो भी कि हमें काम नहीं करने दिया जा रहा है जी, और वो भी इसी रणनीति पर कि आरोप लगाओ, सबूत मत दिखाओ, केवल दूसरों से ही सबूत मांगो, वही कार्य कर रहा है। इसके पीछे क्या स्ट्रैटेजी है, क्या वजह हैं कि यहां से छह राजनयिकों को निकाला गया, वहां जाते ही उन राजनयिकों ने सीधे Lawrence Bishnoi का नाम ले दिया और वहां पर उपस्थित रहने वाले सिख समाज या खालिस्तानी सिंपैथाइजर्स की वोट लेने का एक झटके में काम कर लिया है। इसके ऊपर हम थोड़ी सी चर्चा करते हैं। और साथ ही मैं आपको बता दूं कि जो पुस्तक 370 रुपए में आपको मिल रही थी, जिस पर हमने cash on delivery, free delivery, 9% तक cash back और किस्तों में सुविधा उपलब्ध करवाई हुई थी अमेज़न पर, वो अब समाप्त होने जा रही है। जिनके पास में समय है वो इस पुस्तक को जल्द से जल्द खरीद लें। तो भाई बात ऐसी थी कि 2015 में जब जस्टिन ट्रूडो की सरकार बनी थी उस समय पर उसके पास में पूर्ण बहुमत था, लेकिन 2020 में उसको न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी के जगमीत सिंह का सहारा लेना पड़ा था, क्योंकि जगमीत सिंह वहां पर सिखों का वोट लेकर तकरीबन 24 सांसद अपने बना चुका था। पूर्ण बहुमत के लिए ट्रूडो को 14 सांसद चाहिए थे, लेकिन उसने दे दिए थे 24। वहां पर सिखों की जमात ट्रूडो का सपोर्ट करने लग गई थी। आप सभी जानते हैं कि ट्रूडो के आने के बाद में पंजाब से बहुत बड़ी मात्रा में सिख लड़के लड़कियों का पलायन हुआ है कनाडा के अंदर, चाहे वो पढ़ाई हो, चाहे फिर वो बिजनेस या नौकरी के नाम पर हो। वहां पर बढ़ती हुई जनसंख्या ने पैसा भेजा भारतवर्ष के अंदर अस्थिरता लाने वाले आंदोलनों के लिए। आप उन आंदोलनों को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं जो पंजाब द्वारा पोषित और प्रायोजित हुए थे। लेकिन इसी के साथ साथ वहां की जो ट्रूडो सरकार है उसके दिल में भी एक दुगदुगाहट हमेशा रही, वो ये कि सिख ऐसा ना हो कि पूरी तरीके से लामबंद होकर के डेमोक्रेटिक्स के पास चले जाएं और साथ ही साथ हिंदू भी चले जाएं और फिर उनकी सरकार कभी भी ना आ पाए या फिर बैसाखी की सरकार बने। ट्रूडो का हमेशा हमने इसी प्रकार का नजरिया देखा है कि वो भारत के प्रति उस सम्मान की भावना को नहीं रखता जितना कि एक राजनयिक को रखना चाहिए।
वैसे भारत भी उसको अपने मुंह की धार पर ही रखता है, ना उसका कहीं पर कोई सम्मान होता और ना ही खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उसको कोई इज्जत बख्शते हैं। लेकिन नया मामला क्या है? नया मामला यह है कि 2025 की तैयारी कनाडा में चल रही है। जस्टिन ट्रूडो ने अपने राजनयिकों और अपनी पार्टी के लोगों के द्वारा वहां पर यह प्रचारित और प्रसारित करवाना शुरू कर दिया है कि जो सिखों की हत्याएं हो रही हैं वो भारत की आर ए एंड डब्ल्यू यानी कि रॉ द्वारा बिश्नोई गैंग की सहायता से की जा रही हैं। अब आप सभी जानते हैं कि बिश्नोई का और खालिस्तानियों का 36 का आंकड़ा है और इसको हम यहां से समझ सकते हैं कि जब सिद्धू मूसेवाला की हत्या हुई थी तब बिश्नोई गैंग का ही हाथ बताया गया था। उन्होंने खुलकर इसमें अपनी संलिप्तता जग जाहिर कर दी थी और कारण यह था कि बिश्नोइयों के जो परम मित्र थे उनकी हत्या करने वाले लोगों को मूसा ने कहीं सपोर्ट कर दिया था। लेकिन अगर इसकी भी बैक स्टोरी में जाएं तो कभी के टाइम में बिश्नोई, Lawrence Bishnoi और खालिस्तान का बड़ा तकड़ा दोस्ताना हुआ करता था, याराना हुआ करता था। और एनआईए तो ये कहता है कि इनका दोस्ताना याराना आज भी चलता है और वहीं से ये दोनों लोग अपने लिए धन जुटाते हैं। लेकिन कुछ पर्सनल और इंटरनल मैटर्स में बिश्नोई के दोस्तों के कारण से दोनों में खटास आई, जिस कारण से ये लोग खालिस्तानियों के दुश्मन बन गए। ऐसा हमने गैंगस्टर्स में काफ़ी बार देखा है कि जो छोटा राजन कभी के टाइम में डी कंपनी का दायां हाथ हुआ करता था, वही उनका दुश्मन बन गया था। और इसी के चलते खालिस्तानियों की हत्याएं शुरू हुई कनाडा के अंदर। लेकिन इसमें एक और बड़ा पेंच आता है कि जिस प्रकार से कनाडा के अंदर खालिस्तानियों की हत्या हो रही थी, उसी प्रकार से दर्जनों आतंकवादियों की हत्याएं पाकिस्तान में भी हो रही थी। और उसी तरीके से उसी टाइप के शार्प शूटर्स जो कभी पकड़े ही नहीं गए। तो इसका कारण क्या था? इसके पीछे शक तब और ज्यादा गहरा जाता है जब Lawrence Bishnoi को ट्रांसफर कर दिया जाता है साबरमती जेल गुजरात के अंदर, और वहां से ये सारी चीजें मैनेज हो रही हैं, ऐसा आरोप लगा रहे हैं कुछ राजनेता लोग कि गुजरात में अगर वो है तो वहां पर जरूर इंटरनल कुछ मीटिंग्स जारी हैं एनएसए की, या तो फिर रॉ की, या तो फिर आईबी की, और उसकी छत्र छाया बनकर खड़े हुए हैं दो गुजराती। और दो गुजराती कौन है मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है, ये आरोप हैं। तो इस कारण से सब लोगों को ये लग रहा है कि पाकिस्तान और खालिस्तान की डिमांड करने वाले कनाडाई सिखों की, जिसमें कि निज्जर आदि का महत्वपूर्ण नाम आता है, इन सब की हत्या में बिश्नोई गैंग है। बिश्नोई के खिलाफ इस प्रकार की बयानबाजी करके ट्रूडो को सबसे बड़ा बेनिफिट हो सकता है उसके चुनावों में, और इसका नुकसान भरना पड़ सकता है जगमीत सिंह को। तो सिखों को भी यह तय करना पड़ेगा कि हमें किसका पक्ष लेना है और किसका पक्ष नहीं लेना है। वैसे मैं यहां पर आपसे दो सवाल करना चाहता हूं। कनाडा के अंदर सिखों से ज्यादा हिंदुओं की आबादी है, तो क्या वहां पर हिंदुओं की कोई पार्टी इतनी स्ट्रांग बन के नहीं उभर सकती थी? क्या हिंदुओं को अपनी इंटरनल सिक्योरिटी पसंद नहीं है या फिर उनको एकता में रहना पसंद नहीं है? और दूसरा सवाल ये कि जब एक Lawrence Bishnoi लोगों का हीरो बन सकता है सिर्फ इसलिए क्योंकि उसने एक चिंकारा की हत्या के बाद में कसम उठाई थी कि वो सलमान खान को ख़त्म करके ही छोड़ेगा, और उसके साथ ही साथ उसने न जाने कितने लोगों को टारगेट बना दिया है। सलमान खान अभी तक नहीं बना, हालांकि वो उसके टारगेट पर है। तो फिर अपनी पुराणों में, वेद दर्शन गीता में गाय माता को सबसे पूज्य बताए जाने के बावजूद भी क्या हिंदू एक बार भी इस प्रकार की कसम नहीं उठा सकता था? लॉरेंस ने जब से कसम उठाई थी, किसी ने चिंकारा की बनी हुई मूर्ति की तरफ भी नजर तक नहीं उठाई है। तो क्या अगर इसी प्रकार की कोई हिम्मत हिंदू कर देता तो क्या कोई गौ माता की तरफ नजर उठा पाता? या फिर मोनू मानेसर, जिसने गौ रक्षा के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया है, क्या उसको हमारा समाज उतना सपोर्ट कर पा रहा है जितना कि Lawrence Bishnoi को कर रहा है? हिंदुओं को थोड़ा सा अपने गिरेबान में भी झांकना चाहिए। उनको लगता है कि मोनू मानेसर या Lawrence Bishnoi पैदा तो हो, लेकिन वो मेरे पड़ोसी के घर में होना चाहिए, ना कि मेरे घर में। सपोर्ट करने में क्या प्रॉब्लम हो सकती है? जब आप लॉरेंस को कर सकते हैं तो गौ रक्षकों को क्यों नहीं? जब लॉरेंस इतनी बड़ी कसम उठा सकता है तो एक हिंदू क्यों नहीं? जब लॉरेंस के कसम उठाने से आज तक किसी ने चिंकारा को नजर भर के नहीं देखा, तो क्या किसी हिंदू के भी गौ माता के प्रति इस प्रकार की कसम उठाने से कोई गौ माता को छू पाता? यही कमियां हिंदुओं की एकता का धागा खोल देती है, पोल खोल देती है। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आपको क्या लगता है कि क्या कनाडा के अंदर Lawrence Bishnoi का नाम सिर्फ केजरीवाल की तर्ज पर इस्तेमाल हो रहा है, या फिर उसके गैंग का कहीं ना कहीं सदुपयोग हो रहा है और इस प्रकार के दुश्मनों को शांत किया जा रहा है? और जिस प्रकार से बताया जाता है कि खालिस्तान का बाप है लॉरेंस, क्या आप भी इसमें विश्वास रखते हैं या फिर ये सारी के सारी अफवाहें हैं? हमें नीचे कमेंट करके अवश्य बताएं और हमें बताएं कि आपने अभी तक ढाई मोर्चे का चक्रव्यूह नाम का वो कोर्स, वो हथियार खरीदा अथवा नहीं जिसकी इस समय पर आपको सर्वाधिक आवश्यकता है। मेरे संग बोली सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।